आज मैं आपके लिए वो manifestation टेक्निक लाया हूं जिसे कहते हैं फाइव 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 manifestation टेक्निक। इस टेक्निक का इस्तेमाल करके आप पांच दिन के अंदर अपनी हर इच्छा यानी डिजायर से इतना ज्यादा अटैच हो जाते हैं कि वह चीज खुद ब खुद आपकी ओर आकर्षित होने लगती है। हाय, मैं हूं Dr. Ashit Jalui, विश्व विख्यात Zodiacpowerring के आविष्कारक। गए तीस वर्षों से मैंने हजारों लोगों की करियर और बिजनेस टेन एक्स ग्रोथ करने में मदद करी है। यह फाइव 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 manifestation टेक्निक ऐसा मेथड है जिसमें आप अपनी किसी भी विश या डिजायर पांच दिन तक लगातार पचपन टाइम लिखते हो। manifestation मेथड को हमारे इस डिजायर पर यकीन दिलाता है जिसे हम चाहते हैं कि पूरी हो जाए। जैसे मान लीजिए कि आप चाहते हैं कि आपके पास बड़ी गाड़ी हो या फिर नई जॉब हो या बड़ा फ्लैट हो, तो अगर आप इस टेक्निक को पांच दिन तक लगातार करेंगे तो आपकी सबकॉन्शियस माइंड इस तरह से बदल जाएगी कि आपका यह डिजायर भी धीरे-धीरे सच होने लगेगा। इस manifestation टेक्निक के पीछे आइडिया है आपकी सबकॉन्शियस थॉट पैटर्न को चेंज करना, आपके सपने को, आपके डिजायर्स को, आपकी एनर्जी आपकी सबकॉन्शियस से जोड़ना। इस दुनिया में सब कुछ एनर्जी से भरा है, तो अगर आप एनर्जी को सही दिशा में लेकर जाएंगे तो उसके रिजल्ट भी अच्छे ही मिलेंगे और इसी तरह लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी काम करता है। यह फाइव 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 manifestation फॉर्मूला सीधा आपकी सबकॉन्शियस माइंड पर काम करता है और इसलिए यह एक सबसे बेहतर तरीका है उन सब चीजों को अपनी जिंदगी में लाने का जिन्हें आप चाहते हैं। अब इस manifestation फॉर्मूला को यूज कैसे करना है तो इसकी भी कुछ टिप्स है। चूज एन अफर्मेशन। पहले तो आपको एक अफर्मेशन चूज करनी है, यानी कि आपको अपनी इच्छा, अपनी विश डिसाइड करनी है कि आप आखिर में चाहते क्या है। इस पूरे manifestation टेक्निक का सबसे जरूरी पार्ट है आपकी डिजायर यानी इच्छा। इसलिए ध्यान से सोचिए, समय ले और निर्णय करें। कोई एक बड़ा निर्णय कीजिए, जो घर चाहिए तो घर के ऊपर ही ध्यान दीजिए पहले, दस चीजों पे नहीं। कार लेना है तो कार पे ध्यान दीजिए, जॉब लेना है तो जॉब पे ध्यान दीजिए। एक के बाद एक फिर फॉर्मूला यूज करते जाइए तो सब हासिल होगा। बी स्पेसिफिक, अपने लक्ष्य के बारे में बहुत क्लियर होए। Don't make it too long. कोशिश करें कि अफर्मेशन ज्यादा लंबा ना हो जाए, क्योंकि आपको इसे लगातार पाँच दिन तक लिखना होगा और वही पचपन बार। Choose something that excites you. कुछ ऐसा चूज करिए जिसे सोचकर आपको एक्साइटमेंट होती हो, क्योंकि जब आप एक्साइटेड होंगे तो आपके अंदर की एनर्जी आपके थॉट प्रोसेस के साथ मिलेगी और यह अफर्मेशन को और भी पावरफुल बना देगी। राइट इन प्रेजेंट टेंस। अपनी बात को, अपने डिजायर को प्रेजेंट टेंस में लिखिए। इसका मतलब है कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पास एक नई बड़ी गाड़ी हो, तब यह नहीं लिखेंगे कि मैं एक गाड़ी लूंगा, I will buy a car. इसका मतलब होता है कि आपके पास गाड़ी है ही नहीं और आप उसे खरीदने की सोच रहे हैं, जिसे कुछ समय या बहुत ज्यादा समय लग जाए। लेकिन जब आप अपनी बात को प्रेजेंट टेंस में लिखेंगे कि मेरे पास एक बहुत सुंदर गाड़ी है, I have a beautiful car, तो उसका चाहे तो उसका कलर, उसका अंदर का सीट का लेदर, वो भी सब विजुअलाइज कीजिए और लिखिए, तो यूनिवर्स को यह मैसेज जाएगा कि आपके पास वो चीज ऑलरेडी है और आप इससे बहुत खुश भी है। जब ऐसा होगा तो आपकी यह इच्छा भी पूरी हो जाएगी, क्योंकि यूनिवर्स को लगेगा कि आपके पास है और वो आपको यह चीज और देगा। Thank the universe. अपनी जिस भी इच्छा को आप पूरा करना चाहते हैं उसके लिए लास्ट में यूनिवर्स को शुक्रिया जरूर अदा करें। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बता देता हूं कि आप कैसे लिख सकते हैं, तो इसी को फॉलो करके लिखिए तो देखिए आपको जरूर इसका रिजल्ट मिलेगा। नंबर एक, मेरे काम का सब तारीफ कर रहे हैं। खुशी खुशी लिखिए और महसूस भी कीजिए जो सब लोग आपका तारीफ कर रहे हैं, आपको अवार्ड दे रहे हैं। नंबर दो, मैं चीजों को आसानी से याद रख सकता हूं। अपनी अफर्मेशन को लंबा बनाइए, लेकिन सिर्फ उतना ही जितना आपकी डिजायर विश को क्लियरली बता सके, और इतना छोटा रखे कि वह आसानी से आपकी सबकॉन्शियस माइंड में फिट बैठ जाए। इंपॉर्टेंट, आप अपनी अफर्मेशंस को कंप्यूटर में टाइप नहीं कर सकते, इसे आपको पेन या पेंसिल से किसी कागज या कॉपी में लिखना होगा। अपनी विश को आपको पांच दिन तक लगातार लिखना होगा और एक ही सिटिंग में पचपन बार। आप ऐसे नहीं कर सकते कि एक वक्त में दस बार लिखा, फिर ब्रेक लिया, थोड़ी देर बाद टहल कर आए और फिर बीस बार लिखा। हर दिन अपनी अफर्मेशन लिखने के बाद उसे भूल जाए। मतलब अगर आपने लिखा है कि आपके पास एक नई गाड़ी है तो इसे पचपन बार लिखकर भूल जाए और वापस अपने काम में लग जाए। अगर आप पूरा टाइम यही सोचते रहेंगे कि मैंने लंबे समय से लिखा है लेकिन अभी तक गाड़ी आई ही नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप उसके बारे में बार-बार सोचेंगे तो आपकी जो यह रिक्वेस्ट है वह यूनिवर्स तक नहीं पहुंचेगी। तो इसलिए जरूरी है कि आप बार-बार उसके बारे में न सोचें और हमेशा अफर्मेशन लिखते वक्त आपके दिमाग में बिल्कुल भी नेगेटिव थॉट्स ना आए।
जैसे ये काम करेगा या नहीं, अगर नहीं हुआ तो मेरा मेहनत बेकार जाएगा, तो ये सब थॉट्स मत लाइए मन में। न्यूमरोलॉजी में पांच नंबर ट्रांसफॉर्मेशन और एवोल्यूशन को रिप्रेजेंट करता है, तो जब आप इस टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं तो यह नंबर आपको आपकी जिंदगी का एक नया रास्ता दिखाएगा, जहां आपकी डिजायर आपकी रियलिटी बन जाएगी। तो दोस्तों, मुझे यकीन है कि अगर आप इसे शिद्दत से फॉलो करेंगे तो आपके हर इच्छा पूरी होगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि पहला वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। धन्यवाद।